ओह, बाहर कितनी ठंड है और मुझे इतनी ठंड में नहाना पड़ रहा है। चलो इस बार किसी तरह ठंडे पानी से ही नहा लेती हूँ, अगली बार से गर्म पानी करके नहाऊंगी, वरना मुझे सर्दी जुकाम लग सकती है। वैसे ठंडी का मौसम अच्छा होता है, लेकिन नहाने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है और ना ही कपड़ा धोने में। अच्छा कोई बात नहीं है, जल्दी से नहा लेती हूँ। अगर ज़्यादा ठंडा लगेगा तो आग जलाकर ताप लूँगी। चलो अब नहा ली, जल्दी जल्दी कपड़ा पहन लेती हूँ, फिर उसके बाद मुझे मेकअप भी करना है। अच्छा हुआ कि मैं जल्दी नहा ली।
चलो अब जल्दी जल्दी मेकअप कर लेती हूँ, फिर आज मुझे शिल्पा आंटी के यहाँ भी जाना है। सबसे पहले अपना बाल ही बना लेती हूँ, फिर उसके बाद मेकअप करूँगी।
मेरे बाल कितने उलझ गए हैं आपस में। अच्छा आज इसे पूरी तरह से संभाल लेती हूँ।
हम्म, मायरा हर्ष अभी सो रहे हैं, वरना वो सब मुझे मेकअप करने ही नहीं देते। चलो अच्छा है कि वो दोनों अभी सो रहे हैं।
गीता जरा कंबल देना, काफी ठंड लग रही है। देखो ना हर्ष कैसे चिपक गया है ठंड से, जल्दी कंबल लाओ गीता।
<laughs> अरे लगता है वो सभी जग गए। हाँ कार्तिक जी क्या बात है, कहिए।
गीता कंबल मांग रहा हूँ, जल्दी से दो।
हाँ अभी देती हूँ। एक मैं हूँ जो सुबह सुबह नहा ली हूँ और ये सब है कि कंबल ओढ़ के और सोना चाहते हैं, ये नहीं कि सुबह सुबह थोड़ा बाहर से टहल के आए। ये रही कंबल, अब जल्दी से निकाल लेती हूँ।
पापा जल्दी से कंबल मंगवाइए, बहुत ज़्यादा ठंड लग रही है पापा। गीता थोड़ा जल्दी कंबल लेके आओ, बच्चे ठिठुर रहे हैं।
हाँ लेके आ रही हूँ मैं।
सोने से पहले कंबल लेके सोना चाहिए था। अच्छा जल्दी से सभी को उठा देती हूँ। मायरा को अच्छे से उठा देती हूँ, वरना इसे बहुत ज़्यादा ठंड लग जाएगी। चलो अब अपना मेकअप पूरा करती हूँ। अरे ये काजल कितना ज़्यादा आंख में लगता है, आंसू निकल जाते हैं। अच्छा किसी तरह कर ही लेती हूँ। हम्म, अब लिपस्टिक लगा लेती हूँ। अरे ये अच्छी वाली लिपस्टिक नहीं है शायद।
आखिरकार मैं रेडी हो ही गई। अरे मम्मी और मौसी अभी तक टहल के नहीं आई, पता नहीं कहाँ रह गई।
गीता थोड़ा गर्मा गर्म चाय हो जाता तो ताजगी मिल जाती।
अच्छा चाय बना दूं या कॉफी?
गीता चाय ही बना दो, कॉफी तो मैं ऑफिस में भी पी लेता हूँ।
अच्छा ठीक है, पहले मैं सारा सामान घर में रख देती हूँ, वरना मायरा हर्ष इधर से उधर कर देंगे।
अरे शिल्पा आंटी कह रही थी कि मुन्नी एक दो दिन में आ जाएगी शहर से, लेकिन अभी तक नहीं आई। लगता है मुझे ही उसके घर जाके देखना पड़ेगा। अच्छा मैं अभी सारा काम निपटा के जा रही हूँ शिल्पा आंटी के यहाँ, देखती हूँ कि मुन्नी आई है कि नहीं।
गीता ने चाय बना लिया है, अब कार्तिक को देने जा रही है। ये लीजिए अदरक वाली चाय। चाय तो बहुत अच्छी है गीता, लेकिन इसमें थोड़ा कम चीनी होना चाहिए था। ओ, ज़्यादा टेस्टी बनाने के चक्कर में थोड़ा ज़्यादा ही चीनी डाल दिया। वैसे आपको डायबिटीज़ हो गई है क्या?
हो सकता है गीता, ज़्यादा चीनी का यूज़ नहीं करना चाहिए, अगली बार से ध्यान रखना।
ठीक है, आज के बाद चीनी का मात्रा कम रखूंगी। अरे मम्मी और मासी के लिए भी चाय बना दिया था, लेकिन पता नहीं कहाँ रह गई। मम्मी मुझे भी चाय बिस्किट चाहिए, दीजिए ना मम्मी। तुम लोग दूध पी लेना और उसके साथ ब्रेड भी खा लेना।
लेकिन मम्मी पापा तो बिना ब्रश किए ही चाय पी लिए, तो मैं क्यों नहीं पी सकता मम्मी?
क्या सच में कार्तिक जी आपने ब्रश नहीं किया क्या?
नहीं नहीं हर्ष, तुम दोनों सो रहे थे तो मैं ब्रश करके आ गया। मैं कभी भी बिना ब्रश किए चाय नहीं पीता हूँ और पीना भी नहीं चाहिए। चल मायरा, हम दोनों भी ब्रश कर लेते हैं।
हाँ भैया चलिए।
भैया सुबह सुबह ब्रश करने का बिल्कुल भी मन नहीं करता है। इधर गीता की सहेली मुन्नी साइकिल से जा रही है उससे मिलने। अरे ये रास्ता कितना ज़्यादा ख़राब है, मेरी साइकिल तो अच्छे से चल ही नहीं पा रही है। बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है इस रास्ते पर साइकिल चलाने में, मैं क्या करूं?
ओ, मैं कहाँ पहुँच गई? पहले यही तो था गीता का घर, अब गीता का घर कहीं नजर नहीं आ रहा। हो सकता है मैं गलत रास्ते पर आ गई। अच्छा थोड़ा आगे जाके देखती हूँ, शायद गीता का घर आगे हो।
अरे ये इतना ख़राब रास्ता है कि कहीं मैं गिर ना जाऊं, मुझे तो काफ़ी ज़्यादा डर लग रहा है और नीचे इतना ज़्यादा कीचड़ भी है।
अरे ये मैं कहाँ जा रही हूँ? ये तो और भी घना जंगल है, कहीं मैं इस जंगल में गुम ना हो जाऊँ। अरे नहीं, कोई है।
अरे ये कौन है?
अरे मैं कहाँ आ गई? लगता है ये किसी का खेत है।
अरे ये लड़की कौन है? अरे अरे तुम मेरे खेत में साइकिल क्यों चला रही हो? दिखाई नहीं दे रहा क्या ये मेरा धान का खेत है?
ओ ये आपका खेत है, मुझे माफ करना, मुझे समझ में ही नहीं आ रहा कि मैं कहाँ जाऊँ, इस जंगल में फंस गई हूँ।
ओ अच्छा, आप कौन हैं? वैसे आप कहाँ जा रही हैं? मैं कहीं भी जाऊं आपसे क्या? आप मेरा रास्ता रोक रहे हैं, हटिए यहाँ से, जाने दीजिए मुझे। अरे बहुत बदतमीज हो तुम, मैं तुमसे अच्छे से बात कर रहा हूँ और तुम मुझसे इस तरह से बात कर रही हो। अरे आपने सुना नहीं, हट जाइए मेरे रास्ते से और मुझे जाने दीजिए, मेरे पास टाइम नहीं है आपसे बातें करने की। अच्छा रुको, शेरू। अरे ये पप्पी तो मेरी तरफ आ रहा है, मुझे भागना चाहिए वरना ये मुझे काट लेगा। ओ नहीं, अरे अब मैं कहाँ जाऊँ, आगे बहुत ज़्यादा कीचड़ है, ऊपर से ये पप्पी मेरा पीछा नहीं छोड़ रहा। ये सब उस शैतान आदमी की वजह से हो रहा है। ओ पप्पी शांत हो जाओ, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है, मेरा पीछा छोड़ दो, जाओ यहाँ से। अरे नहीं। <laughs> चलो अब अकल ठिकाने आ गई होगी। वैसे ये साइकिल बहुत ज़्यादा प्यारी है, मैं अपने घर ले जाता तो बहुत ही अच्छा लगता। अच्छा वैसे देख कर आता हूँ वो शेरू कहाँ गया है। <laughs>
इस पप्पी की वजह से मेरी इतनी महंगी ड्रेस खराब हो गई, ऊपर से वो पागल लड़का मेरा साइकिल ले गया होगा। <laughs> बहुत मेहनत से वो साइकिल खरीदी थी मैंने और वो लेके चला गया होगा। अब मैं गीता के घर कैसे जाऊं, मैं इस जंगल में खो गई हूँ।
शेरू कहाँ हो? अरे वो रहा मेरा शेरू। <laughs> अब तुम्हारी अकल ठिकाने आ गई होगी। हंसना बंद करो और मेरी साइकिल वापस करो, मुझे गीता के यहाँ जाना है। एक तो मैं काफी सालों के बाद गीता के घर जा रही थी, ऊपर से तुमने मेरा रास्ता रोक दिया।
तुम बहुत बुरे हो, प्लीज मेरी साइकिल वापस करो।
अरे किस गीता के बारे में बात कर रही हो? वही ना जो मीना की बेटी है।
हाँ हाँ, गीता की वही मम्मी है। वैसे तुम उसे कैसे जानते हो?
वो दरअसल गीता मेरी भाभी लगती हैं।
क्या? वैसे तुम गीता को जानते हो तो फिर मुझे क्यों नहीं बताया पहले?
अरे तुम्हें याद होना चाहिए, मैंने पूछा था ना कि तुम कहाँ जा रही हो, पर तुमने तो बताया ही नहीं।
उफ, बता देना चाहिए था। वैसे सॉरी।
एक मिनट रुको, मैं अभी आता हूँ।
ये लो अपनी साइकिल। वैसे तुम्हारा नाम क्या है?
मैं मुन्नी हूँ, गीता की बचपन की सहेली।
मुन्नी, यहाँ से सीधा चली जाओ, वहीं पर गीता भाभी का घर है।
ओ शुक्रिया रास्ता बताने के लिए। वैसे गीता के घर जाने के लिए मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching this video.